Hello guys, welcome to Mystic Tarot World, कैसे हो आप सब लोग? I hope, I wish, I pray दिल से कि आप सब लोग ठीक हो, खुश हो और अपना ख्याल रख रहे हो So आज हम जो reading कर रहे हैं, जैसे कि आप देख रहे हो, candlebacks reading है और topic आज के reading का भी आपने पड़ी लिया होगा, title से लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ, कल new moon था तो उसका असर आपके person के feelings पे, emotions पे क्या हुआ है वो हम इस reading में देखने वाले हैं बट यह एक general, timeless और collective reading है अगर आपको personal reading लेनी है, तो मेरा number आपको यहाँ पे screen पे भी दिख रहा होगा description box में पे दिख रहा होगा, पहले comment में भी आपको मिल जाएगा और आपको चाहे कोई activated crystal product लेना हो, spell jar बनवाना हो अपने लिए spell oil बनवाना हो, या फिर अपने लिए या अपने partner और अपने रिष्टे के लिए candle healing ritual करानी हो, तो you can reach out to me, मेरा number आपको मिल जाएगा description box में, तो चलो, let's light the candle and देखते हैं, इस new moon का, आपके person के emotions पे, feelings पे, क्या असर हुआ है, okay, चलो, let's see, full moon का, आपके person के feelings पर, sorry, new moon का, sorry guys, new moon का, आपके person के feelings पर, क्या असर हुआ है, let's see, ऐसा लग रहे हैं, जैसे आपके person फिर से बहुती innocent energy में आ रहे है, आ चुके है, जैसे एक बच्चा अतना, बच्चे की energy कैसी होती है, कि वो, नमासूम होता है, innocent होता है, उसके अंदर बहुती, जैसे वो छल कपट नहीं कर सकता, प्यारा होता है, God का special होता है, you know, तो वैसे qualities में आपके person के अंदर देखे हो, जहाँ पर वो अब आपके साथ किसी भी तरह का छल कपट कुछ भी नहीं करना चाहते हैं, वो बस चाहते हैं, आपको सुधारना चाहते हैं, यह person, बड़े level पर मैं बूल रहे हूँ आपको, यह person खुद को सुधारना चाहते हैं, और अल्रेडी सुधारना चाहते नहीं, अल्रेडी सुधार चुके है खुद को, आप इनके अंदर का यह change आने वाले समय में देखोगे, अगर अल्रेडी आप इनके life में हो, आप दोनों के बीच में रिश्ता भी भी, मतलब कोई problem नहीं है, ऐस सच, बात हो रहे हैं, आपक वो सारी चीज़े आप देखोगे, क्योंकि innocence आ गया है इस person के अंदर, तो new moon इनके लिए definitely एक shocking था, क्योंकि इस person को जैसे सपने से जगाया है इस new moon ने, अब तक ये सो रहे थे, जो चीज़े कर रहे थे न ये person, वो ऐसे चीज़े कर रहे थे जो आपके लिए भी बहुत ज पहना difficult था, और उस चीज़ को समझना difficult था और इस person के लिए उन चीज़ों को समझना difficult था, okay, ऐसा लग रहे है जैसे, उनके अंदर की सारी बुराईयों को इस new moon ने जैसे खीच लिया है, absorb कर लिया है, okay, yes, एक purity दिख रही है मुझे, ऐसा लग रहे है जैसे ये person अब, इनक miraculous changes देखोगे, मतलब जैसे होता ना कि हम बोलते हैं ना कि चमतकार होना चाहिए, वो चमतकार जिसका आप वेट कर रहे थे ना, वो चमतकार देखोगे आप इस person के अंदर, इनका behavior बहुत ही, आपके लिए बहुत ही चमतकारिक होगा, आपको लगेगा ये कैसे change होगा इतने ये person इतना कैसे बदल गया, ओके, पहले आपको लेकर jealous ही थी, आपको अगर किसी और के साथ सोचते, देखते, आपको किसी और से बात करते हुए देखते थे, लेकिन बीच बीच में, maybe इस person का वो रूप आपने नहीं देखा, उनको कोई फरक नहीं पड़ता था, जलस नही रिग्रेट तो ही, पच्छतावा तो ही, अब तक जो भी किया इन्होंने आपके साथ, लेकिन डर बड़े लेवल पर देख रही हो मैं, ओके ऐसा लग रहा है, जैसे बात का भी पुरा लग रहा है कि उन्होंने आपके साथ आज तक जो भी किया, उससे कुछ अलग करना चा और ऐसा भी लग रहा है कि आगे उन्हें जो भी आपके साथ करना है, वो सही करना है, तो आप देखोगी कि आपको किसी और के साथ बात नहीं करने देंगे, आपको किसी और का होने नहीं देंगे, जैलेसी बहुत दिखेगी, आपको इनके अंदर डर दिखेगा खोने का, इनके अंदर मैं एक balance देख रही हूँ, एक आपके साथ दिल से connection भी इनका बनेगा, जो पहले से ही था लेकिन वो strong होगा और मजबूत होगा ये connection, और जो lust है या कह सकते जो attraction, physical attraction है, जो craving है आपसे physical होने की, वो भी इनकी बढ़ जाएगी, ये ज़्यादा आपके साथ अब ज care भी करेंगे, आपको attention भी देंगे, आपके साथ physical भी होंगे, एक complete रिष्टा जिसे हम कह सकते हैं, आपकी responsibility भी निभाएंगे, ओके, अगर इनके मन में किसी भी तरह का शक है, कि आपको कोई और पसंद करता है, आपको कोई और like करता है, या, you know, कोई secretly आपको पसंद करता ह है, तो इस person के अंदर मैं गुसा भी देख रहे हूँ, लेकिन अगर इनको कभी पता चला, या इनको कभी ये चीज फील हुई, या ये इस चीज का confirmation अगर आपने इनको दे दिया, कि हाम मुझे बहुत लोग पसंद करती है, या कोई है मेरी life में, इनका hope पूरी तरह से तू इनको कभी आने देता, ये डर इनकी मींद को उड़ा चुका है, ठीक है, अल्रेडी, तो कभी भी अगर आप इनको खोना नहीं चाहते न, तो प्लीज मजाक में भी इनको कभी है, सामत बोलना कि मेरी life में कोई और आगया है, ओके, या आपके साथ जो bond है, उसको और deep बनान चाहते है, आपके साथ और वक्त बिताना चाहते है, आपको और जानना चाहते है, और वो खुद भी चाहते कि आप उनको और जादा जानो, बॉंड को और जादा स्ट्रॉंग बनाना चाहते है, और जादा प्यार से भरावा रोमैंटिक बनाना चाहते है, उनको लगता है कि वो पैशन मिसिंग हो गया है आप दुनों के रिष्टे से, और वो सब, देखो यह सब आप चाहा रहे थे काफी टाइम से, यह सब हो हमारे रिष्टे में, लेकिन वो कहीना कहीं आपके परसिंग हो गए थे, भटक गए थे, लेकिन अब कहीना के जाग गए है, यह नियू मून उनको जगा के गया है, उठ जाओ, आखे खोलो, थोड़ा सा efforts डालो रिष्टे पे, ठीक है, यह आपके और करीब आने वाले हैं, mentally, physically, emotionally, हर तरीके से, आप दुनों के बीच में आने वाले समय में, बहुत ज़्यादा physical intimacy होगी, मैं इसकी भी rituals करती हूँ, अगर आप मुझसे कराना चाहते हो, ठीक है, अब लोगों को अगर लग रहा है कि एक romance हो गया है, तो वो भी आप फिर से ला सकते हो life में, rituals बहुत help करते हैं, ऐसा लग रहा है जैसे, आप दुनों के मन में, जो भी एक दूसरे से सवाल थे, उनके जवाब, तो आप दुनों एक दूसरे को पूछोगी भी, और जवाब भी दोगे, एक clarity आने वाली है आप दुनों के relationship पे, जो question mark था न, वो हटने वाला है, ओके, देखो अगर आप इस person को भाव नहीं देते हो, अगर आप इस person को respond नहीं करोगे न, अच्छे से, तो यह बहुत ज़्यादा सहम जाएंगे, डर जाएंगे, hopeless हो जाएंगे, परिशान हो जाएंगे, दुखी हो जाएंगे, most importantly, इनके अंदर मैं अलगी लेवल का डर देख रहे हो, यह नहीं चाहते हैं आप इनको reject करो, या इनको बूल जाओ, आगे बढ़ जाओ, या कोई और आजाए आपके लाइफ में इनके अलावा, इनके लिए worst होगा, यह सबसे end point होगा, अगर आपके लाइफ में कोई और आ गया, यह person आपका मूँ भी नहीं देखेंगे, ओके, सच बोल रहे हो, यह इनसान आपका मूँ तक नहीं देखेगा, अगर आपके लाइफ में सच में कोई और आ गया तो, that is how serious this person is for you, about you, क्योंकि इनके लिए, इनका अगर time pass होता ना आपके साथ, तो इनको फरक नहीं पड़ता, लेकिन यह serious है, they are very serious about you, okay, हाँ यह person अलग गलट direction में चले गए थे, आपके उपर से इनका थोड़ा सा attention कम हो गया था, या आपको ignore करने लग गए थे, गलट चीजों में फस गए, गलट लोगों के साथ फस गए, गलट जगे पे influence हो गए, लेकिन अब सही दिशा में आ रहा है यह अंसान, अब आप देखोगे इनका अलग रूप, positive रूप और वो रूप जो आप हमेशा से देखना चाहते थे, अब देखोगे इनके मन में आपको लेकर जो भी खटास थी, गुस्सा था, या अगर कोई आपने गलती करी थी, जिसको लेकर या आपको लेकर माफ नहीं कर रहे थे, वो सब खटम हो जाएगा, सब खटम हो जाएगा, कुछ भी खटास, कड़वाहट, गुसा, नाराजगी नहीं रहेगी इनके मन में, और आप अगर इनको लेकर गुस्सा थे, आप सोच रहे थे कि ने, मैं इसको तो माफी नहीं करूँगी, मैं तो उसको आने नहीं दूँगी अपने लाइफ में, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, मैं इसके पास वापस नहीं जाओंगी, वो कोई भी प्लानिंग आपकी नहीं चलने वाली है, क्योंकि कही नगहीं, जो बोलता है न कि जब भगवान खुद चाहते हैं, कि ये आपके लाइफ में आ जाए और आप दोनों खुश रहो, तो आपके मर्जी नहीं चलने वाली, आपके मर्जी नहीं चलेगी जो लोग आपके रिष्टे से जलते थे जो लोग आपके रिष्टे को नजर लगाते थे जो आपके परसन को इंफ्लोएंस करते थे आपसे दूर रखते थे उन सारे लोग वो सारे लोग गायब हो जाएंगे आप दुनों के रिष्टे से, New Moon कही न कही एक blessing भी दे रहा आपको कि आपके रिष्टे को कि वो लोग जो आपके रिष्टे के लिए घातक थे जो लोग आपके रिष्टे के लिए harmful थे वो गायब हो जाएंगे, जो जलते थे गुसा करते थे या फिर आपके रिष्टे को नजर लवाते थे तोड़ने की साज़िश करते थे सारे लोग गायब हो जाएंगे ओके हाँ, थोड़े टाइम के लिए में भी ए परसन आप दुनों के रिष्टे को थोड़ा सिक्रेट रखे क्योंकि जलने वाले लोग बहुत है जो इनको पता है आपके परसनों बहुत अच्छे से बता है कि यह जो लोग दुश्मन है आपके रिष्टे के यह लोग जीने नहीं देंगे आप लोगों को इसलिए यह हो सकता है यह परसना आपसे यह भी बोले कि यार कुछ टाइम तक हमें चुप-चुप कर बात करनी पड़ेगी मिलना पड़ेगा थोड़ा सा सीक्रेट रखना पड़ेगा इस रिष्टे को वरना फिर कोई होप नहीं है वरना चीजे खराब होती जाएगी वरना लोग हमारे रिष्टे को बरबात करके रख देंगे ओके मुझे बहुत फिजिकल इंटिमेसी दिख रही है बहुत ज़्यादा आप दुनों फिजिकल होने वाले हो फिजिकली इन्वाल्व होने वाले हो बहुत ज़्यादा एक रोमैंटिक माहौल मुझे आप दुनों के बीच में बनता हुआ दिख रहा है जो काफ़ी टाइम से द आप दोनों बेभी जादा देट्स पे जाओगे, एक दूसरे के साथ वक्त विताओगे जादा से जादा, तो एक जैसे बहुत अच्छा समय आने वाले आपके रिष्टे में, जहां पे आप दोनों ड्रीमी वर्ल्ड, ड्रीमी लव लाइफ जीने वाले हो, मज़ा आएगा इ bond में और romance बढ़ेगा, bond में और प्यार बढ़ेगा, okay, so basically this thing is going to bring you guys more close to each other, तो आपको खुश होना चाहिए, क्योंकि अब सिर्फ और सिर्फ प्यार होगा, romance होगा, एक honeymoon phase होने वाले है आप दुनों के रिष्टे में, ठीक है, जिसका आप कपसे इंतजार कर रहे थे, जिसके नहीं होता लेकिन मुश्किल होता है, बस trust करो एक दूसरे पर, trust करो कि divine के plan पर, ठीक है, क्योंकि हाँ भगवान होते है, एक divine energy है, जो चमतकार कर सकती है, उस पर भरोसा करो, negative लोगों के बातों में मताओ, जो आपको बोलते हैं कि नहीं, भूल जाओ से, कुछ नहीं होने वाला, ये वो, देखो, अभी आपको ही अपने रिष्टे का जो reality है, वो अच्छे से पता है, लेकिन फिर भी मैं बोलूँगी के, चमतकार होते हैं, just wait for it, ठीक है, so कैसी लगी reading, comments में जरूर बताइएगा, reading अगर पसंद आई है, like, comment, share करना, बिल्कुल भी नहीं बोलना ह मिलते अगले वीडियो में, bye